यहाँ पे देखिए, जैसे हम SSC की वेबसाइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, सॉरी लॉगिन कर रहे हैं, यहाँ पे मैंने यूज़र नेम डाल दी और पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा भी भरी, लॉगिन पेज पर दबाया, लेकिन यहाँ पे please check your user name password, please enter registration number for candidates. ठीक है, ये वाला एरर अगर आपको आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो वीडियो को आपको यहाँ पे पूरा ज़रूर देखना है। अगर ये प्रॉब्लम आपको आ रही है तो कहाँ दिक्कत है और कैसे सॉल्व होगी। तो सबसे क्या है कि जैसे आप यहाँ पे दोनों में से कोई भी एक चीज़ पासवर्ड या फिर यूज़र नेम गलत डालोगे तो ये गलत बता देगा। ठीक है, अब क्या होगा कि मान लीजिए आप यूज़र नेम डाल रहे हैं, अब जैसे आप यहाँ पे कोई यूज़र नेम डालेंगे और अगर एक गलत है, ठीक है, तो वो डायरेक्टली हट जाएगा यहाँ से। ठीक है, अब मैंने देखिए यूज़र नेम अपना डाल दिया, जैसे मैं पासवर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो वो वहाँ से हट जाता है, यानी कि आपका जो यूज़र नेम है वो यहाँ पे सही है। अगर आपको यूज़र नेम से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है तो यहाँ पे आपका पासवर्ड अब गलत है। अब पासवर्ड आपको मिलेगा कैसे? एक तो जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था, जब आपने अकाउंट बनाया था, तब आपने जो पासवर्ड सेट किया था वो यहाँ पे आपको लगाना होता है। अगर आप भूल गए हैं तो क्या करना है, फॉरगेट पासवर्ड वाला बटन है यहाँ पे, इसके ऊपर दबाइए। यहाँ पे एक और नई विंडो खुल जाएगी। यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन भरनी है, जैसे आपका परमानेंट स्टेट, ठीक है, सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करके आप यहाँ पे अपना महाराष्ट्र जो भी आपका स्टेट होगा वो चूज़ करेंगे। मेरा महाराष्ट्र है तो मैं यहाँ से चूज़ कर लूँगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपके पास दो ऑप्शन है यहाँ पे, एक तो मोबाइल नंबर दीजिए या फिर ईमेल आईडी। जब आपने नया अकाउंट क्रिएट किया था तब आपने इस अकाउंट में कौन सा मोबाइल नंबर दिया था वो आपके पास होना चाहिए, या फिर ईमेल एड्रेस होनी चाहिए। दोनों में से जो भी है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। ठीक है, आपने डाल दी, एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊंगा क्योंकि पूरा प्रोसेस यहाँ पे नहीं होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे सिर्फ एग्जाम्पल दूंगा। तो ये मैंने डाल दिया और सबमिट बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा लोड लेगा और आपका जो है नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। नेक्स्ट पेज पर आपको ओटीपी डालनी होगी या फिर इसी पेज पर डायरेक्टली ओटीपी डालनी होगी और ओटीपी आपको फ़ोन पर जो आएगी वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। और जैसे आप ओटीपी डाल देंगे आपका आप नया पासवर्ड आप सेट कर पाओगे। ठीक है, जैसे आप नया पासवर्ड सेट कर लोगे आप इस विंडो को बंद करेंगे, फिर से यहाँ पे आएंगे, अपना यूज़र नेम यानी registration number डालिए और पासवर्ड डालकर कैप्चा डालिए और लॉगिन हो जाइए, प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर आपको वीडियो यहाँ पे अच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।